नमस्कार एक बार आपका फिर से स्वागत है मैं मुकेश कुमार सान्वे स्टेट इंडिया प्राइविट लिमिटेट से फ्रेंट्स मैं एक बार फिर से आपके सामने 3BHK फ्लाट के साथ चलिए आज कुछ नया देख लेते हैं जो 3BHK का फ्लाट है वो 75 स्क्यार याड में ह हलाकि कोस्टिंग इसकी 37 लाक है हो सकता है थोड़ी सी आपको महंगी लगे बट हमारे पास 26 लाक के फ्लाट थे जैसा आपने देखा होगा हमारे विडियो में वो सोल्ड आउट हो चुके है 28 लाक के फ्लाट है 28 लाक का फ्लाट भी है 3BHK का जो 80 स्क्यार याड में हमने आ बहुत अच्छी है आप इस फ्लाट के बैलकेनी में खड़े होंगे तो आपको सामने मेट्र लाइन दिख जाएगी तो सारी चीज़े डिपेंड करती है कि आपका जो लोकेशन है फ्लाट का वो कहां पे है उसी के कोडिंग प्राइस डिसाइड होता है हलाकि अगर मैं 3BHK अपने पास तो 28 लाइक रुपीज से लेके 90 लाइक रुपे तक के फ्लाट है और उसका जो साइज स्टार्ट होता है वो सत्तर गिच से लेके आपका 1.500 तक है तो यह अभी हम आपको दिखाएंगे और अभी मैं आपको लिए चलता हूं जो हमारा फ्लाट है उसके सामने व बढ़ते हैं और देखते हैं चीज़े आईए यह सामने की हमारी में रोड है अलिवेशन एक बार दिखाएं सोंगे चलती हुई रोड सामने आपको कार्स भी दिख रहे होंगे यह अलिवेशन है हमारी बिल्डिंग का और अगर गेट दिखाऊं तो यह जो में इंटरेंस है जो पार्किंग आई यह से स्टेल की डोड लगे हुई है जैसे ही हम इस बिल्डिंग में एंट्री लेते हैं तो यह हमारा इस्ट फेसिंग है मिन्स यह जो प्लॉट है हमारा वो है इस्ट वेस्ट यहां आप मैं आग है और यहां से वहां तक पुरी कार पार्किंग दी गई है एक प्लॉड पे चार फ्लैट हैं गई हैँ डो त्पैड बेंसरफ है अज हम देखेंगे यहां से यह हमारा stairs उपर की तरफ जा रहा है stainless steel की railing लगाई गई है और यहां lift का area दिया गया है जहां पर हम खरे हैं यह हमारा 3BHK का flat है इधर हमारा 2BHK है और वाइस बरसा उधर भी हमने एक 3BHK दिया है और एक 2BHK दिया है जैसे ही यहां आप देखें पहले अंदर जाने से पहले मैं दिखा दूँ यह iron gate लगा के दे रहे हैं हम लोग और जैसे हम entry ले रहे हैं तो again यह west facing है और जब हम flat से बाहर निकलेंगे तो यह हमारा east facing होगा जहां हम खड़े हैं यह हमारा living area है जहां इस तरह के wall paper दिये गया है और उपर उस तरह का false link का design दिया गया है यहां splitacy का option हमने दिये है और यह वाला tv unit से यहां जो हमारा panel है टीवी पैनल वह हमने यहां पर दिया है यहां आपको यह stories मिल जाता है एक बार यहां पर आए मैं एक बार आपको flat दिखाने के खोशिस करता हूँ अगर मैं living room में खड़ा हूँ तो दो bedroom आपको friend में मिल जाते हैं यहां हमारा kitchen है एक washroom आपको common washroom यहां मिल जाता है और एक bedroom हमारा सामने है और हलाकि जो front में दो bedroom है उस एक हमारा master bedroom है जिसमें हमने attach washroom दिये हैं अभी आपने drawing देखा drawing के साथ ही यहां मैं आपको kitchen दिखाने की कोशिस करता हूँ यहां हमने kitchen दिया है यह kitchen का area है modeler kitchen यहां चिमनी लगाई गई है और यह सारे जो आप देख रहे हैं यह आपको storage आपको यहां मिल जा रहा है यहां भी हमारा storage है यहां आपको storage मिल जा रहे है और नीचे जो cutlery wear के लिए cabinets हमारे होते हैं वो सारे cabinets यहां पे आपको मिल जा रहे है यहां भी आपको space मिलता है जहां भी space है और उपर थोड़ा दिखाएं तो इस तरह का इधर हमने lights भी दिया है टैप लगाए गए हैं यहां हलाकि RO और गीजर दोनों का provision दिया गया है टैप लगा दिये गए हैं ठंदा पानी गरम पानी के लिए इक आपका जो जाल बोड़ है उसके लिए दो टरह के पानी है。」 यह अगर मैं बात कर लोड़ की जो पानी की टाइमिंग है वह एक particular timing fix time है उस time से आता है और अगर Sumasiival की बात करूं तो वो जो पानी है वो हमारे पास 24 hour होता है चले मैं आपको लिए चलता हूं common washroom में यह हमारा common washroom का area है इस तरफ wall shower लगाए गया है यह taps दिये गया है यहाँ wash vision है और इस तरफ जो आपका western seat लगाई गयी है उसका अलग से space दिया गया है और यहाँ आपको gizzard का भी provision इस washroom में दिया गया है यह हमारा first bedroom है अगर मैं इस bedroom की बात करूँ तो यह तक्रीबन 10 by 10 का bedroom आपको मिलता है texture paint इस तरह के आपको मिल जाते हैं और उपर बहुत ही बड़ी है false link की design दी गई है fan हमने already इसमें लगाया हुआ है और एक cupboard यहाँ मिल जाता है आपको एक alvira देखिए आप इसमें यहाँ भी आपको जो cabinets है यह वाला भी cabinets मिल जाते हैं यहाँ भी आपको storage मिल जाता है इसके एकर मैं height की बात करूँ तो तक्रीबन यह 9 by 9 by 3 का यह आपको alvira यहाँ मिल जाता है और ventilation के लिए यहाँ आपके window दिये गया है उसके बाद मैं आपको लिए चलता हूँ अपने second bedroom में यह हमारा second bedroom है और इसकी मैं size की अगर बात करूँ तो यह तक्रीबन 10 by 12 का size आपको मिल जाता है vitrified tiles लगाई गरी है हलाकि जो bedroom होता है उसमें vitrified tiles लगाई जाती है और जो bathroom है उसमें anti-skid tiles लगाई जाती है यह इस तरह के wallpaper का design जो golden look दे रहा है आपको और उपर false ceiling false ceiling में जो blue color की cob lights लगाई गई है LED lights भी है in fact इसमें हमने tube lights भी लगा दिया है और इसके ventilation के लिए आपको यहाँ पे window दिया गया है और यह space जो आप देख रहे हैं यह window SC के लिए दिया गया है और इसी के साथ आपको balcony के entry मिल जाती है जैसे हम balcony में आते हैं तो यह जो हमारा balcony का size है यहाँ इसलने से के railing भी लगाई गई है और यह taps आपको यहाँ पे मिल जाते हैं यह washing area complete आपको दिया गया है यहाँ पूर आपको washing area मिल जाता है आप चाहें तो यह washing machine भी लग सकते हैं और मैं आपको लिए चलता हूं अपने master bedroom में आए यह हमारा master bedroom है इसमें अगेन आप टाइस देख रहे हैं और यह इस तरह के जो टेक्शर पेंट है वो इस तरह के किये गया है size के अगर मैं बात करूं तो तक्रीबन 10 भाई यह 11 का यह bedroom का size आपको मिलता है जो master bedroom है हमारा ventilation के लिए आपे space दिया गया है और एक वेश्रूम आपको इसके साथ जो attached वेश्रूम है वो आपको यहां मिल जाता है यहां वास्पैसन लगाए गया है यहां कमोट दिया गया यहां आपका एक बर दिखा है geezer के लिए यहां पे space आपको तो यहां गिजर के लिए स्पेस मिल जाता है और यहां भी वाल शरवर लगाए गया है और यह टाप दिया गया आपको इसके वेंटिलेशन के लिए भी यहां पे स्पेस छोड़ा गया है तो फ्रेंट्स ओबर ओल मैं अगर इस फ्लाट की बात करूं तो यह जो हमारा फ्लाट है और फ्लाट दिखाने से बढ़े एक बड़ में फॉल सिलिंग एक बड़ दिखाई है यह जो हमारा फ्लाट है जो हमने अभी देखा यह मंसराम पार्क ड्वार का मोड उत्तम नगर के के पास परता है इसकी जो हमने कीमत रखी है चुकि इसकी लोकेशन अच्छी है इसलिए इसका जो प्राइस है वह 37 रुपीज का है अगर आप बैक साइड करेंगे तो वह आपका 35 रुपीज का पड़ेगा इसमें लिफ्ट लगी हुई है और इसके साथ हम लोग कार पाकिं भी दे रहे हैं तो चलिए मैं आपको एक बड़ च्छत पे लिए चलता हूं फिर हम वहां पे वीडियो को आइंड करेंगे आई आ गए हम अपने च्छत पे मैं थोड़ा सापको आसपस का डिबलब्मेंट दिखाता हूं कि जो एरिया है जहां पर हम खड़े हैं एक बड़ पर डिबलब्ड एरिया अगर मैं मेट्रो लाइन की बात करेंगे हैं तो फ्रेंट्स हम आपसे मिलेंगे अपने नए फ्लाट में नए वीडियो के साथ तब तक आप अपना बहुत-बहुत ख्यार लखें क्योंकि आप हैं तो हम हैं थांकिसो मच